साथियों, ब्रह्म ज्ञान और चर्म ज्ञान यह कविता vineet vikram बौद्ध ने रचना की थी। साथियों, चैनल में पहली बार आए हो तो कृपया सब्सक्राइब कर लें और नए अपडेट्स पाने के लिए बेल आइकन सेलेक्ट करके ऑल सेलेक्ट कर लें। वीडियो अंत तक जरूर देखें, पसंद आए तो कमेंट और शेयर करना भी न भूलें। चलिए शुरू करते हैं साथियों आज की कविता। गुरुजी थे घर में, गुरुजी थे, चेले का घर था, पर चेला घर से बाहर था। गुरुजी बोले, क्यों रे चेली, क्या करती है वहाँ अकेली? <clears throat> वह कमरे के भीतर आई, खड़ी हो गई मौन लजाई। गुरु ने हाथ कमर में डाला, जकड़ी थी उसने वह बाला। और तभी घर चेला आया, देख नया चक्कर चकराया। गुरुजी कुछ झेपे झल्लाए, कुछ संभले तो यूं हकलाए। हकला कर क्या बोलते हैं गुरुजी, तेरा क्यों दम फूल गया रे। अब ये तत्व ज्ञान की बात करने लगा पंडित। तत्व ज्ञान क्या भूल गया रे, मैं हूँ ब्रह्मा, ब्रह्मा है चेली, ब्रह्म ब्रह्म की यह है अटखेली, ब्रह्म ब्रह्म में लय होता है तो तुझको क्यों भय होता है। चेले का पारा चढ़ाया, जूता लेकर वह बढ़ाया। चिकनी चांद मिली तो, अब चेला जो जवाब देता है, जूता लेकर वह बढ़ाया, चिकनी चांद मिली तो चमके, चले तड़ातड़ जूता जमके। जब गुरुजी ने शोर मचाया, तब चेले ने यूं समझाया, बना चर्म का जूता है, बना चर्म का सिर है तेरा और चर्म का जूता मेरा। चर्म चर्म की चूमा चाटी, यह नहीं है नई परिपाटी। चर्म चर्मे में लय होता है तो तुझको क्यों भय होता है। ब्रह्म ज्ञान का चला नचारा, चर्म ज्ञान के आगे हारा। इसका मतलब है ब्रह्म ज्ञान का जो पाखंड है वो नहीं चला चर्म ज्ञान के आगे। साथियों, इस तरह से ये कविता थी। कविता का उद्देश्य किसी को आहत करना नहीं था, ये व्यंग था एक तरह से महाकवि जी का। साथियों, यदि अच्छा लगा हो तो उनकी और भी कविताएं इसी तरह से सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट करें, शेयर करें। धन्यवाद। नमो बुद्धाय। जय भीम।